तो हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि इस पेड़ पे काफ़ी आम लगे हुए हैं, तो मुझे इसे तोड़ना था, तो मैंने सोचा fruit plucker जो होता है उसे बनाया जाए, तो जिससे कि आसानी से टूट जाएँ और गिरे भी नहीं, टूटे भी नहीं। तो चलिए उसे बना के देखते हैं। तो उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक खाली जो दो लीटर की आपकी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल होती है उसकी। तो इसका जो ऊपर का रैपर होता है ये हम हटा लेंगे। तो इसे आप कोई भी पुरानी आपके पास बॉटल जो हो पड़ी हुई हो उससे आप इसे बना सकते हैं आसानी से। कोई आपको एडिशनल चीज़ें बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसानी से बन जाएगा ये। तो इसकी जो सेंटर मार्किंग जो होती है, आप जो बॉटल को देखेंगे तो उसमें दो पॉइंट्स दिए हुए होंगे दो साइड से, जहाँ से वो बॉटल में एक लाइन बनी हुई होगी मिड पॉइंट्स पे दोनों साइड्स में। उससे ज़रा थोड़ा आगे करके आप पेंसिल से मार्क कर लीजिए और अपना जो फ्रूट्स आपके लगे हुए हैं उसके हिसाब से आप देख लीजिए कि बड़ा आपको होल बनाना है इसके अंदर या छोटा बनाना है। ज़्यादा बड़ा मत करिएगा, बस फ्रूट आ जाए इसके अंदर, अंदर इसके बन जाए। तो ये इसके जो जितना रैपर था उससे थोड़ा सा बढ़ती मैंने इसे बनाया है ऊपर की साइड से, और नीचे की साइड से उतना ही रखा है। इस पर मार्किंग कर ली है। और ये जो इसका पीछे की साइड में यहाँ पर हमें एक नॉच बनानी होगी जिसमें जो उसकी ट्विग होगी वो इसके अंदर डाली जिसे कहते हैं वो आ जाए और ये आसानी से टूट जाए। तो उसके बाद हम इसे एक नाइफ़ या कोई भी शार्प चीज़ या सीज़र आपके पास हो कैंची, उससे आप इसे इतने पोर्शन को अलग निकाल लीजिए। तो ये मार्किंग कर लीजिए। ये मार्किंग आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, छोटी या बड़ी, कोई इसमें हार्ड रूल नहीं है कि इतना ही बनाना है। या इसके अलावा आपके पास किसी और साइज़ की बॉटल हो तो वो भी ले सकते हैं, लेकिन बड़ी लीजिएगा। एक लीटर की बॉटल में फिर जो फ्रूट्स होंगे आपके वो आ नहीं पाएंगे। तो दो लीटर की कम से कम लीजिए, या उससे बड़ी हो आपके पास कोई तो उसमें देखिएगा। तो ये हमने इसे जो मार्किंग करी थी, मार्किंग के बाद हम इसे कैंची से काट लेंगे। प्लास्टिक है, बहुत आसानी से कट जाएगी। तो आप इसे जितनी मार्किंग है उसकी आउटलाइन यहाँ से हम निकाल लेंगे। और बॉटल का मार्क देख लीजिएगा आप, जो बॉटल जहाँ से सील्ड होती है उसमें साइड से दो लाइंस आपको दिखेंगी, मैन्युफैक्चरिंग मार्क होता है उसका, वो दो साइड में लाइन बनी हुई होंगी, उससे थोड़ा सा कम रखना है इसे ताकि जो उसकी स्ट्रेंथ जो है वो बनी रहे। तो ये हमने चारों तरफ से इसे काटना है। उसके बाद और ये जो बॉटल का जो ऊपर का जो पोर्शन है, ये नीचे बॉटम से जो दिख रहा है, ये थोड़ा हार्ड होता है, इसे हमें बचा के रखना है। और ये जो बीच का मिडिल पोर्शन है, ये हम निकाल लेंगे। वो हार्ड इसलिए रखना है ताकि ज़ोर लगाएँ तो ये बॉटल मुड़े नहीं, इसलिए उसे मत काटिएगा आप, ऊपर से थोड़ा पॉइंट छोड़ दीजिएगा। और नीचे भी थोड़ा इतना गैप छोड़िएगा, दो या तीन आपके फ्रूट्स इसके अंदर आ सकें, इतनी कैविटी बन जाए इसके अंदर। तो ये हमने पूरा पोर्शन निकाल लिया प्लास्टिक का। इसे थोड़ा फिनिश कर लेंगे चारों साइड से। अब जो इसकी सेंटर में जो हमें मिडिल नॉच बनानी थी वो हम बनाएंगे, उसे भी कैंची से हम सीधा करेंगे। तो इसका सेंटर आप देख लीजिए, जो आपने पोर्शन निकाला है इसका सेंटर जहाँ पर भी आ रहा हो, जैसे मेरे अंगूठे के पास इस पॉइंट पे आ रहा है, तो यहीं से हम इसका जो बीच में नॉच बनानी है हमें डाली के लिए, जो इसके अंदर फंस जाए, तो वो हम बनाएंगे। तो एक पतली सी एक सेंटीमीटर की लगभग हम ये नाली इसके अंदर बीच में बना लेंगे। तो ये हमने एक कट इसमें लगा दिया है, उसके बराबर से ही एक सेंटीमीटर या आधा सेंटीमीटर का हम एक कट और लगाएंगे और इसे फ्लिप करके इसे ऊपर को काट लेंगे। ये एक पतली सी स्ट्रिप जो है वो आ गई है ऊपर, इस स्ट्रिप को हमें काटना है। इसे जितना हो सके ऊपर तक आप ले लीजिए, सेंटर तक आ जाइए ऊपर तक बिल्कुल। इसका जो बॉटम का जो सेंटर है वहाँ तक लेने की कोशिश करिए ताकि जो फ्रूट्स हैं वो आसानी से इसके बीच में फंस सकें। लेकिन सेंटर के पूरा मत लीजिएगा क्योंकि फिर सेंटर कमज़ोर हो जाएगा तो ये मुड़ने लगेगी। तो इससे थोड़ा सा बचा के सेंटर से ये अब हम इसे यहाँ से काट लेंगे। और इसे थोड़ा सा जो साइड्स हैं इसकी, इसे हम थोड़ा फिनिश कर लेंगे, थोड़ा we type का इसे बना लेंगे ताकि जो गैप है वो थोड़ा नीचे से बढ़ जाए और जहाँ ऊपर की साइड में पतला रखेंगे हम इसे और नीचे से थोड़ा सा चौड़ा कर लेंगे ताकि पत्ते वगैरह जो हों तो वो आसानी से इसके अंदर फंस जाए। तो नीचे से हमें इसे वी के शेप में थोड़ा बना लेना है। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, कॉन्सेप्ट अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और ताकि नए नए वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको आसानी से मिल जाए।
ये ऊपर का जो इसका कॉलर है इसे हम हटा लेंगे। इसके कैप को आपको संभाल के रखना है, कैप को मत फेंकिएगा, वो मैं बताऊंगा कैप का क्या करना है। और एक आपको लंबी छड़ी चाहिए होगी, जिससे कि आप आसानी से ऊंचे पॉइंट तक आपका जो छड़ी है इतनी लंबी हो कि फलों तक आपके पहुंच जाए। तो ये हमने इसका कॉलर हटा दिया है। अब इसके अंदर हम छड़ी लगा देंगे। तो मेरे पास एक छड़ी पड़ी थी, मैं उसी छड़ी को ले रहा हूँ। और छड़ी का जो आपका बांधने के लिए है उसके लिए आप कोई मज़बूत डोरी हो, हो वो ले लीजिए। मैंने एक प्लास्टिक की मेरे पास डोरी थी वो ली है। प्लास्टिक की लीजिएगा, वो आपकी ज़्यादा टाइम तक चलेगी। और छड़ी जो है उसका पहले मुंह थोड़ा सा आगे से आप चीर लीजिएगा, वो मैं बताऊंगा आपको ऐसा क्यों करना है। तो ये आगे से हमने चीर लिया है इसे। अब इसमें जो हमने कैप लिया था वो हम इसमें लगा देंगे। इसको छड़ी के मुंह को थोड़ा सा चीर के हम इसके अंदर इसका कैप को फंसा देंगे और इसके ऊपर जो आपका थ्रेड है उससे इसे चारों तरफ से बांध देंगे ताकि ये निकले नहीं, अच्छी तरह से इसे टाई अप कर देंगे। तो ये हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि जब आप कोई भी इसमें फ्रूट जब आपका फंसेगा उसको आप खींचेंगे तो ये बाहर निकलने का छड़ी का जो तो फिर छड़ी जो है आपकी बाहर नहीं निकल पाएगी। इससे जो ज़ोर पड़ेगा, जो प्रेशर जो आएगा तो उससे बाहर की तरफ को निकलेगी। तो जब आपका कैप आगे लगा होगा और आगे से ये ज़्यादा चौड़ी हो जाएगी इसकी वजह से, तो ये निकल नहीं पाएगी। तो ये बार बार आपको बांधने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक ही बार में आपका काम हो जाएगा। तो ये आगे से जो इसका सिरा है वो काफ़ी चौड़ा हो गया है। अब ये आगे का जो इसका बॉटल का जो आगे का हिस्सा था उसमें से अब ये कॉलर में से निकल नहीं पाएगी। तो ये परमानेंटली फ़िक्स हो गई है इसमें। अभी मैं आपको निकाल के दिखाऊंगा, ये फंस जाएगी। ये हमने फिक्स कर दिया है। अब जो एक्स्ट्रा थ्रेड जो है वो हम सीज़र से काट देंगे। देखिए अब ये जब आप खींचेंगे प्रेशर पड़ेगा तोड़ने के लिए, तब ये निकल नहीं पाएगी किसी तरह। ये आपकी फ़िक्स हो गई इसके अंदर। वरना अगर आप बिना उसके बांध देते तो आपको बार बार खींचने में निकलने का डर रहता। अब पीछे से भी आपको थोड़ा सा इस पे जो धागा है वो बांधना पड़ेगा। उसकी वजह ये है ये ऊपर नीचे नहीं हो, थोड़ा अंदर की तरफ को नहीं आए छड़ी, ये इसलिए बांध रहे हैं। वैसे नहीं भी बांधे तो अभी कोई तो ज़रूरी नहीं है, फंस चुकी है अपनी जगह, लेकिन फिर भी सेफ्टी के तौर पे आप एक थोड़ा धागा इस पर बांध लें तो ठीक रहेगा।
तो ये बहुत ही आसान ट्रिक है, इससे आप आसानी से आपके घर में कोई भी पेड़ हो या फल आते हों या आसपास हो, उसे तोड़ सकते हैं। मैं भी आपको इससे तोड़ के भी दिखाऊंगा कि ये वर्क करता है या नहीं करता है, फेक नहीं है या वैसी वीडियो नहीं है कि बस बना दिया, लेकिन आप देखिएगा भी, मैं आपको इससे मैं तोड़ के दिखाऊंगा सारे। फुली वर्किंग है ये। इसमें भी हमने टाइप कर दिया है यहाँ से, इसके जो एक्स्ट्रा जो धागा है इसे हम काट देंगे। बस ये आपका तैयार है। चलिए तोड़ के दिखाते हैं अब आपको। ये देखिए कितनी आसानी से आ रहा है और इसी के अंदर ये फंसे रहेंगे, निकलेंगे नहीं। आराम से दो तीन आपके जो आम हैं या अमरूद है या कोई भी आपका फ्रूट लगा हुआ है, कैसा भी फल का पेड़ हो, ये इसमें आसानी से आ जाएंगे और बिना गिरे, बिना टूटे, बिना फटे आप इन्हें स्टोर कर सकते हैं। तो ये बहुत आसानी से टूट जाएंगे, ना आपको पेड़ पे चढ़ने की ज़रूरत है, ना किसी को बुलाने की ज़रूरत है। तो ये ट्रिक अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। देखिए मैं आपको दिखाऊंगा सारे टूट रहे हैं जैसे ये। बहुत ही ईज़िली आ जाएंगे। बस आपको इसके अंदर लेके आना है जो गैप आपने बनाया था, और जो डाली है वो उस नॉच के अंदर फंसानी है और नीचे वो खींच लेना है। कोई टूटने का डर नहीं, किसी तरह से निकलने का डर नहीं। आराम से एक ही बार में आप तीन, दो से तीन तोड़ सकते हैं, या अगर आपके पास बड़ी और कोई ज़्यादा बड़ी बॉटल है तो उसमें आप इससे ज़्यादा भी एक ही बार में तोड़ सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.